गाइस आप देख रहे हो ना रास्ता यह में रोड है चंद्रबूर का तो आभी हम में रोड से भीतर जाएंगे अभी हम आ चुके हैं में रोड से भीतर एक गाउं बहुत ही सुन्दर है इसलिए हम आये थे गाउं को देखने तो मैं सोचा क्यों ना आपको भी मैं देखा और पीछे में राजो और हरी भी हैं तो आप देख सकते हों कितना अच्छा लगड़ा है घर दिखने में अगे में आप देख पार होंगे हरी चला रहा है और राजो बैठा है अभी हरी उतरेगा और राजो भी और हरी राजो को बाइक देगा क्योंकि हरी उतना अच्छा से चलाने नहीं सकता है तो अभी ख़नी ने दे दिया है राजू को चलने के लिए और में भी उतर गया हूं और अभी हम नीचे जाने वाला ही है और ठोड़ा दिर में हम लोग नीचे पहुझ जाएंगे और में रोड में चला जाएंगे अब देख पारा हैंगे पत्थल है इंटा है सब कुछ है इस रास्ते में सामने में ये चोटा सा बंदिर है जो कि गाउं के लोग पुजा करते हैं बहुत ही रास्ता खराब है लेकिन हम जा रहे हैं आपके लिए आपको मुझे दिखाना है ये रास्ता ओड़े गाउं तो जितना रास्ता खराब था तो अब हम लोग ब्रैप्र कर लिया अब हम लोग में रोट को जाएंगा फुर देर में ही अच्थे आप रभर देख सकते हो बत्चे लोग खेल रहे हैं और अभी हम में रोट में आ ग village में भाड जोने वह और अभी हम चंद्रपूर के मेन सेंटर में ही है तो यह चंद्रपूर का मेन सेंटर है यहां पर बस स्टॉप है और यहां पर एक हाई स्कूल भी है और यह आप आगे देख पा रहे होंगे यह सो रूम है बाइक स्कूटी का तो अभी हम घर की तरफ पर जा रहे हैं और अभी हम टाटी मरा पहुंच चुके हैं और यहां पर एक फैक्टरी है अमूल का यह अमूल का फैक्टरी है और अभी हम डॉमपड़ा आ चुके हैं डॉमपड़ा बहुत ही सुन्दर जगा है यहां पर बहुत लोग आते हैं बाहर बाहर से घुरने के लिए कभी आओ तो आप भी आ सकते हो यहां पर एक अच्छा सा रिजोट है उसमें भी हम जाएंगे और आप देख सकते हो ब्रह्मपुत्र सामने में है और यह सब जंगल कितना अच्छा लग रहा है दिखने में बहुत ही सुन्दर है तो आप हम चलते हैं रिजोट में करे अच्छा. कि यहां से अब हम घर के तरह लिकल पड़े हैं और आस्ते में मोमो खाएंगे और घर चला जाएंगे तो यहीं पर हम लोग ब्लोग को एन करते हैं बाई बाई